नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजुली सिंग आप देख रहे हैं आइनस नूस प्लस का प्रकुर शुरुआत करने से पहले एक नजर हेट लाइस पर अपरादी विकास दुबे को उजयां से कानपुल लाए जा रहा था कानपूर के नजदीक पहुचते ही विकास दुबे का एंकाउंटर कर दिया गया लेकिन यहाँ पर सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर मीडिया कर्मियों को दो किलो मीटर दूर ही रोक्यों दिया जाता है अचानक से आदे गंटे के अंदर गाली पलती है विकास दुबे हत्या चीन कर भागने की कोशिश करता है सवाल यहाँ पर ये भी खड़ा होता है कि विकास दुबे के सभी साथियों का एंकाउंटर थी उसी तरह से किया गया है जिस तरह से एंकाउंटर विकास दुबे का किया गया है ये पूरी रिपोर्ट देखें कानपूर में आठ पुलिस कर्मियों की हत्या करने के बाद कई दिनों तक पुलिस को जगाने वाला गैंक्सर विकास दूबे पुलिस के साथ मुढ़ फेड में मारा गया है बता दे कि विकास दूबे को कानपुर लारी स्टीफ के काफिले की गाड़ी आज सुबा हाथसे का शिकार हो गई थी कानपुर के करीबी ये हाथसा हुआ था पुलिस के अनसार हाथसे के बाद पुलिस की बंदू झीन कर विकास भागने की कोशिश कर रहा था इसी दोरान पुलिस ने कुख्यात अप्रादी को मार किराया जानकारी के अनुसार विकास दूबे को लेकर रवाना हुई गारियों में से आगे चलने वाली गारी ने टकर मार दी चकर लगने के बाद पीछे काफिले में चल रही अन्य गारियों ने तेजी से ब्रेक लगाए और सभी गारिया आसंतरलित होने लगी विकास दूबे दूसरे नंबर की गारी में दो लोगों के साथ बीच की सीट पर बैठा हुआ था काड़ी के पलकनी के साथ ही विकास ने भागने की कोशिश शुरू कर दी उसने पुलिस कर्मी की पिस्टॉल निकाली और वहां से भागने की कोशिश करने लगा इसी तोरान पुलिस ने उसे मार गिराया दुर्दान्त अप्राधी विकास दुबे आज एंकाउंटर में ठेर कर दिया गया लेकिन विकास दुबे के एंकाउंटर के बाद से लगातार कई सवाल खड़े हो रहे हैं ये पूरी रिपोर्ट देखें मध्यप्रदेश के उजयन महाकाल मंदे से पकड़ा गया दुर्दान्त अप्राधी विकास दुबे शुक्रवार को कानपुर में उत्रप्रदेश स्टीफ के साथ एंकाउंटर में मारा गया इस एंकाउंटर को लेकर यूपी में सियासत करमा गई है यूपी के पूर्वे मुख्यमंद्जी और समाजबादी पाटी के मुख्या अखलेश यादव ने सवाल उठाते हुए कहा कि दरसल ये कार नहीं पलटी है रास खुलने से सरकार पलटने से बचाई गई है इस एंकाउंटर को लेकर कॉंग्रिस की नेता प्रियंका गांधी ने भी प्रतिकिया रही है उन्हेंने कहा कि अपराधी का अंध हो गया अपराध और उसको संग्रशन देने वाले लोगों का क्या उजयन से विकास दूबे के गिरफतारी के बाद सही यूपी से लेकर मध्यप्रदेश तक सियासत जोरो पर थी और कॉंग्रिस लगातार बीजेपी पर निशाना साथ रही थी तो वहीं अब कॉंग्रिस की राजिसभा सांसर दिगविजे सिंग ने भी इस एंकाउंटर को लेकर कहा जिसका शक था वो हो गया विकास दूबे का किनकिन राजलेतिक लोगों से पुलिस वा अन्य शाष की अधिकारियों से उसका संपर्ट था अब उजागर नहीं हो पाएगा पिछले तीन-चार दिनों में विकास दूबे के दो अन्य साथियों का भी एंकाउंटर हुआ है लेकिन तीनों एंकाउंटर का पाटर एक समान क्यों है इस दोरान शिवसेना की नेता प्रियंका चतुरवेदी ने भी निशाना साथनी में कोई देर नहीं की और कहा ना रहेगा बास ना बजे की बासरे दरसल जब कोक्या तपराती विकास दूबे उजयन से पकड़ा गया था तबी इससे सियासी घमासान चारी है पाटिया एक दूसरे पर लगाता सवाल खड़े कर रही थी सियासत जितनी भी हो लेकिन पुलिस के लिए सरदत बन चुगा गैंक्सर विकास दूबे का खेल खत्म हो गया है तो ये विकास दूबे के एंकाउंटर के बाद ADG कानपुर जोन जैनारायन सिंग ने क्या कुछ कहा आप सुनिये ये चुब रहे है दूबे को लाए जा रहा है और यहाँ पर गाड़ी दुरगटना जरस्त हो गई इसमें पाइडा उठा करके जाते हैं उसने जो भीवेचक थी उनकी फीस्टल शिन करके भागने लगा इसमें एस्टी अपे टीम बैक अप में वहाँ पर आ गई जाते हैं विकास दुबे के एंकाउंटर को लेकर तमाम तरहा की सवाल तो खड़े हो ही रहे है साथ ही विपक्ष पे कोई कोर कसण नहीं जोड़ रहा है पूरा प्रदेश इस बात को जानता है कि इनका संग्रक्षन राजनितिक सोर्सिस से होता है सब देख रहे हैं और सब जान रहे हैं तो अब विकास दूबे के इंकाउंटर के बाद जो आठ पुलिस कर्मी शहीद हुए हैं, उनके परिजनों को हम किस तरह से भरोसा दिला सकते हैं, कि उनको न्याय मिल रहा है, कि उनकी शहादत व्यर्थ नहीं हुई. कॉंग्रेस पार्टी की ये मांग है, कि सुप्रीम कॉर्ट के सिटिंग जज एक मौजूदा जज द्वारा एक न्यायक जाच हो, जो पूरे कानपुर कानड का पूरी तरह से उसमें जाच करके, जो असलियत है, वो जनता के सामने रखे. कई सारे तक है, एरेस्ट और सरेंडर के बीच में बहुत सारी कहानियां चित्मी हुई है, महाकाल टेंपल के सामने जो वीजुवल्स हमने देखे, उसके बाद एक वाइरल वीडियो एक साब मदबडेश पूलिस का आता है, उसके बाद ये एंकाउंटर तथाकतित होता है, इस एंकाउंटर में सिर्व विकास दुबे की मौत नहीं हुई, वो तमाम सच की मौत हो गई, उस सिंडिकेट से जुड़े हो यतने सुराग हो सकते थे, उनकी मौत हो गई, मैं समझता हूँ कि ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के लिए दी ब्लॉट है, और जो रसुपदार अब उनके काली कर्टूतों पर परदा पड़ा रहला, विकास दुबे को एंकाउंटर करके उन्होंने सारी संभावनाओं को खत्म कर दिया। ये एशिया का सबसे बड़ा प्लांट है, जिसके पियम मोदी ने विडियो कॉन्फरेंस के जरिये शुरुवात की। मत्यप्रदेश के रीवा में 750 मिगावाट का सौर उर्जा परियोजना शुरू की गई, जिसे एशिया की सबसे बड़ी सौर उर्जा परियोजना कहा जा वाकई इतिहास रच दिया है। संबोधन में पियम मोदी बोले कि हमारी सरकार के वक्त में सुच भारत, LPG देना, LED देना और उर्जा समित कई फैसले लिये गए, जिसे अर्दविवस्ता और परियावरन सर्वोपरी हैं। साथी पियम मोदी ने पिछले 6 साल में सरकार के द्वारा किये गए कामों को भी कि लगभग, 36 करोड़, यह आकड़ा बहुत बड़ा है, 36 करोड़ LED बल्ब्स पूरे देश में वित्रित किये जा चुके हैं। एक करोड़ से जादा LED बल्ब्स देश भर में स्ट्रित लाइट्स में लगाए गए हैं। के राज बिजली वित्रन कमपनियों को अपूर्ती के जाएगी। एक करोशची लीजले लेगरा लेख लेगексन लीजले के लाएगी। ए सिनले कमेसे लेचिहां हैं। घजानीज़, लाईब गषिर्भानीशğin में वित्रते लाएगDe भ्युहां तान्याओ शुके लेटीघसेटरिई लेग्य करतेज Pierre लवित्रतい लेख्य। जब दा प्लिफ्ट आफ औव दिन है लिवांन षा है फब खूरार 名हने before कृम्हीच आफ लग्तर bereits है कि जब जब आफ खाब है ौइत्हुब खीम प्लोग लेभ ल़ाई टूछर लगीचानन GIR झाब लोगाथ So it's actually an attempt to bring back all the employment we have always had of making things itself for itself. And perhaps now we can do it for the world also, because the world is asking India to please get your act together. We want to bring our factories into your country, but only if you are organized. So this is an amazing opportunity, not only to get back all the employment that India always had, but also the ones that China had gotten from around the world by being a manufacturing hub. So the whole world is asking and expecting India to provide an alternative. So I really don't see much wisdom in this thing. Bengali superstar Prasunjeeb Chatterjee ने आयनस के साथ खास बात्चीत की, इस दोरान उन्होंने ने नेपोटिजम के बारे में भी खोल कर बात्चीत की. Me as an actor, I think I had worked with the maximum number of new girls, I had worked with maximum number of new directors, till today, it's not that, and I always believe that new talents needs to come. If you see my production, whichever I had done, if I had done five or ten films which I had produced, we will see, even television I'm talking about, we will see maybe one of those films where Prasunjit is there. Otherwise, it is mostly with all new faces. And now they are big stars now, honestly speaking, I don't want to name them, but people know. So that whenever I produce a firm, it is a very fresh director or it is a fresh cast with fresh face. So I always believe that, and this is even that, one thing which we need to also understand, that why I am, I can do some other business, right? So if I have learned something from this industry, I need to give back something to the industry and what else I can give apart from some new talents. इसी के साथ आएनिस न्यूस प्लस की खास कपरों में फिल हाल इतना ही जाज़त दीजे, नमस्कार.